हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों, आज का क्लास जूम ऐप पर जो साढ़े सात से साढ़े आठ चलना था वो चल नहीं पाया। आज का क्लास मतलब आज ट्यूसडे है, आज का क्लास मॉर्निंग का साढ़े सात से साढ़े आठ जो चलता है केमिस्ट्री का, वो जूम ऐप पर चल नहीं पाया क्योंकि बारिश बहुत ज्यादा हो रहा है, पूरा मतलब इन्वायरमेंट खराब होने की वजह से नेटवर्क प्रॉब्लम ज्यादा है, तो इस वजह से क्लास आज चल नहीं पाया। तो क्लास आज कैंसिल हो गया है। उस जो भी क्लास में आज हमें पढ़ाना था उसका मैं वीडियो रिकॉर्ड कर ले रहा हूं और यूट्यूब पर अपलोड कर दूंगा। दो तीन चार घंटे में जब अपलोड हो जाएगा आप उसको शाम तक देख करके नोट्स जरूर बना लीजिएगा। अदरवाइज जब अब आप कल क्लास अटेंड करोगे तो जब तक आपको आज का क्लास नहीं पता होगा फिर आगे आपको दिक्कत होने लगेगा। तो आपकी जिम्मेदारी है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आज का वीडियो आप जरूर देख लीजिएगा। आज जो मैं पढ़ाने जा रहा हूँ रेट ऑफ रिएक्शन के बारे में बताऊंगा कि कौन-कौन से फैक्टर रेट ऑफ रिएक्शन को प्रभावित करते हैं, तो इसका वीडियो आप देख करके नोट्स जरूर बना लीजिएगा। फिर कल सेम टाइम यानी सुबह साढ़े सात से साढ़े आठ हम लोग फिर कंटिन्यू करेंगे। ठीक है बच्चों, तो कंटिन्यू करते हैं। और शाम वाले बैच के जो बच्चे हैं उनको एक वीडियो कल वाला जो chemical kinetics lecture number two का भी देखना है और chemical kinetics lecture number three का भी देखना है। तो मतलब जो शाम वाले बैच वाले बच्चे हैं यानी पांच से छह जो ज्वाइन किए हुए हैं उनको Chemical kinetics का lecture number two and lecture number three जो अभी रिकॉर्ड हो रहा है इसको देखना है और नोट्स बना लीजिएगा। और कल मैं दोनों बैच को सेम टाइम पर फिर कंटिन्यू करूंगा। थोड़ा नेटवर्क प्रॉब्लम ज्यादा होने की वजह से क्लास चल नहीं पाया। कभी भी क्लास ऑफ नहीं होगा, अद-, अगर नेटवर्क प्रॉब्लम होगा तभी हम ऑफ करेंगे, otherwise Sunday Monday Tuesday daily class हम लोग कंडक्ट कराएंगे। तो मतलब ये ध्यान देना। और उसके बाद वीडियो के साथ साथ मैं पीडीएफ भी अभी आपके पास सेंड करूंगा। तो चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं क्लास। देखना, factor affecting rate of reaction, मतलब कौन कौन सा फैक्टर रेट ऑफ रिएक्शन को प्रभावित करता। तो फर्स्ट है nature of reactant. First factor है नेचर ऑफ रिएक्टेंट। अगर रिएक्टेंट का नेचर चेंज करोगे तो रेट ऑफ रिएक्शन चेंज हो जाता है। तो नेचर ऑफ रिएक्टेंट, चलो मैं कंटिन्यू करता हूं। नेचर ऑफ रिएक्टेंट मतलब रिएक्टेंट किस नेचर का होगा ये डिपेंड करेगा रेट ऑफ रिएक्शन पर। तो पहला मान लेते हैं, पहला कंडीशन है, मान लेते हैं इफ है number of, number of bond, number of bond in substrate, in substrate Molecule, substrate molecule are same. मान लेते हैं कोई सबस्ट्रेट मॉलिक्यूल है या कोई रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है, उसमें नंबर ऑफ बॉन्ड सेम हो, मतलब तीन बॉन्ड चार बॉन्ड कुछ भी नंबर ऑफ बॉन्ड सेम अगर है तो नंबर ऑफ बॉन्ड सेम होगा तो रेट हम कैसे निकालेंगे? तो रेट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा बच्चों बॉन्ड लेंथ के। रेट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा किसके? बॉन्ड लेंथ के। और इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा बच्चों बॉन्ड स्ट्रेंथ के। इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा बॉन्ड स्ट्रेंथ के। समझिए ध्यान से। मान लेते हैं कोई रिएक्टेंट है, मान लेते हैं कोई रिएक्टेंट ए और ए बी है, ये ए बी रिएक्टेंट है और ये कन्वर्ट हो रहा है A B, A plus B product में कन्वर्ट हो रहा है। तो अब ये दे-, ध्यान देना कि जब तक ये बॉन्ड ब्रेक नहीं होगा ए और बी के बीच में, जब तक ये बॉन्ड ब्रेक नहीं होगा तब तक ए और बी बनेगा नहीं। इसका मतलब ये बॉन्ड जितना कमजोर होगा उतना तेजी से ब्रेक होगा और उतना तेजी से रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव करेगा, यानी रेट ऑफ रिएक्शन उतना ज्यादा होगा। तो इसका मतलब ये बॉन्ड जितना बड़ा होगा बॉन्ड स्ट्रेंथ उसका उतना छोटा होगा, तो बॉन्ड लेंथ इसका जितना ज्यादा होगा उतना ब्रेक होने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा होगा, इसका मतलब रेट ऑफ रिएक्शन ज्यादा होगा। तो बॉन्ड लेंथ ज्यादा होना चाहिए और बॉन्ड स्ट्रेंथ कम होना चाहिए, तब जाकर के रिएक्शन का रेट ज्यादा हो जाएगा। तो ये आपको ध्यान देना है, पहला पॉइंट ये था। चलो सेकंड बच्चों हम लोग देखते हैं। सेकंड आप लिखोगे इफ है, if bond strength है, if bond strength, अगर बॉन्ड स्ट्रेंथ की बात करें, if bond strength है of bond, bond strength of bond मतलब बॉन्ड की मजबूताई स्ट्रेंथ है, bond in substrate, in substrate, in substrate molecule, substrate molecule are same. अब मान लेते हैं बॉन्ड स्ट्रेंथ ही सेम हो जाए, मतलब कोई रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है उसमें जितने टाइप्स के बॉन्ड है सबका बॉन्ड स्ट्रेंथ सेम हो जाए, मतलब बॉन्ड की मजबूताई सेम हो जाए, तब क्या होगा? तब बच्चों रेट, रेट हो जाएगा inversely proportional number of, number of bond, number of bond in substrate, in substrate, number of bond in substrate, ये फार्मूला हो जाएगा। मतलब ऐसे समझ लो, मान लेते हैं कोई मतलब रिएक्टेंट है, उसमें बॉन्ड स्ट्रेंथ रिएक्टेंट में जितने बॉन्ड हैं सब सेम अगर हैं, बॉन्ड स्ट्रेंथ अगर बराबर सबका है, तो इसका मतलब नंबर ऑफ बॉन्ड ज्यादा होगा तो रेट कम हो जाएगा, क्योंकि जब तक सारे बॉन्ड ब्रेक नहीं होंगे तब तक प्रोडक्ट में कन्वर्ट नहीं होगा, तो नंबर ऑफ बॉन्ड अगर ज्यादा होगा तो रेट उसका हो जाएगा कम। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल समझ लीजिए, अगर एग्जाम्पल की हम बात करें, ध्यान देना, मान लेते हैं जैसे सी एच फोर है, सी एच फोर है और हम इसका कंबस्चन कर दें ओ टू के प्रेजेंस में, तो आपको पता है मेथेन का कंबस्चन करोगे तो मेथेन में कितने कार्बन है, वन, तो इसका मतलब उतना सी ओ टू निकल जाता है, प्लस मेथेन के पास कितना हाइड्रोजन है, दो, तो जस्ट हाफ वाटर निकाल दो को तो टू एच टू ओ निकल जाएगा। क्लियर हुआ? अब यहाँ ऑक्सीजन को बैलेंस कर लो, दो ऑक्सीजन और दो चार ऑक्सीजन, यानी टू से मल्टीप्लाई कर दो तो ऑक्सीजन बैलेंस है। तो ये कोई केमिकल इक्वेशन है, मान लेते हैं ये केमिकल रिएक्शन यानी combustion of methane R one के स्पीड से हो रहा है, रेट इसका क्या है, आर वन है। चलो अब मैं ले लेता हूं ईथेन सी टू एच सिक्स और इसका कंबस्चन कर दूं ओ टू के प्रेजेंस में, और मान लेते हैं इसके या ये are to के स्पीड से हो रहा है, are to के स्पीड से हो रहा है, तो are to के स्पीड से होगा तो क्या बनेगा, टू सी ओ टू प्लस कितना हाइड्रोजन है, छह, तो यहाँ तीन वाटर निकाल दो, थ्री एच टू ओ। अब ऑक्सीजन को बैलेंस करो, दो दूना चार, तीन सात ऑक्सीजन है, तो सेवन बाई टू से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये रिएक्शन हमारा बैलेंस हो चुका है। अब यहाँ ध्यान देने वाली बात है बच्चों, यहाँ carbon hydrogen, carbon hydrogen bond है, कितने बॉन्ड हैं, चार बॉन्ड हैं, और यहाँ देखना कार्बन हाइड्रोजन छह बॉन्ड है। नंबर आप यहाँ अगर देखें स्ट्रक्चर बना लें तो एक हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन, फिर कार्बन, फिर हाइड्रोजन, फिर हाइड्रोजन, फिर हाइड्रोजन, तो नंबर ऑफ बॉन्ड यहाँ ज्यादा है, नंबर ऑफ बॉन्ड इथेन में ज्यादा है, जबकि मीथेन में नंबर ऑफ बॉन्ड चार ही है। तो नंबर ऑफ बॉन्ड अगर ज्यादा है सबस्ट्रेट में या रिएक्टेंट में तो उसका रेट कम होगा। यानी आपसे अगर पूछा जाए कि बताओ आर वन ज्यादा है कि are to, तो आप बताओगे क्या ज्यादा है, R one is greater than R two, मतलब फर्स्ट रिएक्शन बहुत फास्ट होगा सेकंड रिएक्शन के कंपेयर में, यानी मेथेन का कंबस्चन बहुत तेजी से होगा ईथेन के कंबस्चन से। तो आपको ये पता होना चाहिए। चलिए बच्चों हम आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, पेज पलटिए, चलिए देखते हैं। अब मैं पॉइंट थर्ड लिखता हूं, पॉइंट थर्ड देखिएगा। मान लेते हैं कोई मैटर है, किसी मैटर की बात करें, in state of matter, matter के तीन स्टेट होते हैं, अगर देखा जाए केमिस्ट्री में वैसे तो पांच होते हैं, बट केमिस्ट्री में हमें तीन ही ध्यान देना है। इन स्टेट ऑफ मैटर की अगर बात करें तो सॉलिड लिक्विड गैस होता है स्टेट ऑफ मैटर। तो अगर, अगर मान लेते हैं कोई मतलब रिएक्शन गैसियस फॉर्म में है तो वो बहुत तेजी से उसके मॉलिक्यूल आपस में कोलाइड करके कोलिजन करके प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएंगे। अगर लिक्विड है तो रिएक्शन थोड़ा सा कम होगा, सॉलिड है तो रेट ऑफ रिएक्शन और स्लो हो जाएगा। तो इन स्टेट ऑफ मैटर की बात करें तो सबसे फास्ट रेट होगा किसका, गैसियस स्टेट में अगर मैटर है, और फिर स्लो हो जाएगा किसका, रेट ऑफ लिक्विड, लिक्विड का रेट और स्लो हो जाता है, और सबसे स्लो होगा रेट ऑफ सॉलिड। मतलब अगर कोई भी सब्सटेंस है उसके तीनों फॉर्म अगर हैं तो वो सबसे तेज रेट ऑफ रिएक्शन किस फॉर्म में होगा, गैसियस में होगा, तब लिक्विड में होगा, तब सॉलिड में होगा। क्यों? क्योंकि गैसियस में सरफेस एरिया बढ़ जाएगा, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स ज्यादा होंगे, तो ज्यादा पार्टिकल्स होंगे इधर उधर, ज्यादा तेजी से मूव करेंगे तो कोलिजन ज्यादा तेजी से होगा, और जितने ज्यादा कोलाइड करेंगे एक दूसरे से रिएक्शन तेजी से होने लगेगा। ठीक है, तो ये पॉइंट आप नोट कर लीजिएगा। चलो अगला पॉइंट देखते हैं बच्चों, डी पॉइंट है। क्या है, रेट ऑफ रिएक्शन हमें हम लोग देख रहे हैं, तो जितना ज्यादा सरफेस एरिया हम लोग बढ़ाएँगे रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ता जाता है। जैसे ठंडी के महीने में आप क्या करते हो, लकड़ी लेते हो, कोई भी लकड़ी है, वुड है, उसको आप जलाते हो, तो अगर लकड़ी मोटा मोटा लकड़ी है तो जल्दी से जलेगा नहीं, लेकिन अगर उसी का पाउडर बुरादा टाइप का बना देते हैं तो पाउडर फॉर्म में अगर लकड़ी है तो बहुत तेजी से जल जाता है। तो क्या रीजन है, क्योंकि उसी लकड़ी को अगर सॉलिड में, अब ये पेन है, ये पेन है, अगर ये ऐसे सॉलिड में होगा तो इसको जलाएँगे तो बहुत स्लो जलेगा, लेकिन अगर इसको पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट करके जला दिया जाए तो बहुत तेजी से जलेगा। क्यों? क्योंकि पाउडर फॉर्म में इस सब्सटेंस का सरफेस एरिया बढ़ जाता है, तो जितना ज्यादा सरफेस एरिया होगा रेट उतना बढ़ जाता है। तो आप लिख सकते हैं अगला पॉइंट नोट करिएगा बच्चों, rate of reaction, rate of reaction increases, arrow लगा दिया गया है ऊपर, increases, rate of reaction increases with, with increase, increase surface area, surface area जैसे जैसे आप सरफेस एरिया बढ़ाओगे, सरफेस एरिया ऑफ रिएक्टेंट जैसे जैसे आप बढ़ाओगे रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ जाता है। आपसे पूछा जाता है, यूपी बोर्ड इंग्लिश मीडियम में क्वेश्चन आ चुका है कि अगर आप लकड़ी को बुरादा के फॉर्म में जलाते हो तो तेजी से जल जाता है, बट अगर उसको मोटा लकड़ी, अगर सॉलिड मतलब एक बड़ा सा लकड़ी जलाते हैं तो स्लो जलता है। क्यों? तो आपको बताना है लकड़ी बुरादा के फॉर्म या पाउडर फॉर्म के में सरफेस एरिया बढ़ जाता है, इस वजह से तेजी से जल जाता है। तो ये क्वेश्चन यूपी बोर्ड वालों ने पूछा है, तो आपको ध्यान देना है। दैट इज, इसका मतलब आप लिख सकते हैं एक, एक लिख सकते हैं स्टेटमेंट, क्या लिख सकते हैं, rate of, rate of reaction become, rate of reaction become maximum, rate of reaction become maximum when, when solid, when solid reactant, when solid reactant become, Solid reactant become in powder form, in powder form, powder form में अगर सॉलिड रिएक्टेंट है तो रेट ऑफ रिएक्शन सबसे ज्यादा मैक्सिमम हो जाता है। अगर कुछ चीजें मिलाना है तो उसको पाउडर बना दो तो जल्दी से मिल जाता है, बट अगर सॉलिड में है लिक्विड में हो तो तेजी से नहीं मिल पाता है। पत्थर को मिक्स करना तो पत्थर बड़े-बड़े पार्टिकल्स होंगे तो कहाँ मिक्स हो पाएंगे, अगर उसको पाउडर में कन्वर्ट कर दो तो मिल जाता है एक दूसरे में। तो ये ध्यान देना। अगला पॉइंट, अगला हेडिंग बच्चों हम लोग देखते हैं। सेकंड हेडिंग है टेम्परेचर। सेकंड हेडिंग लिखिएगा आप लोग टेम्परेचर। मैं बहुत स्लो पढ़ाऊंगा जैसे क्लास में, क्लास में तो और स्पीड स्लो हो जाता है जब आप लोग व्हाइट बोर्ड पर पढ़ते हो, लेकिन कभी-कभी आपको तो कम, मतलब कंप्रोमाइज करना पड़ेगा क्योंकि नेटवर्क का प्रॉब्लम कभी-कभी हो जाता तो क्लास कंडक्ट नहीं हो पाता है, तो वहां तो नेटवर्क कभी-कभी दिक्कत होता है, महीने में एक आध दो बार दिक्कत हो जाता है। बट यूट्यूब पर पढ़ाने का ड्राबैक क्या है कि मैं एक साइड से पढ़ाता रहता हूं और आप लोग सुनते रहते हो, रेगुलरिटी आप मेंटेन नहीं कर पाते हो। पता चला एक बच्चा वीडियो नंबर टेंथ देख रहा है तो दूसरा बच्चा थ्री, थ्री पर ही पहुंचा है, चौथा बच्चा सो रहा है वो पांचवें पर ही पहुंच पाया, तो इससे दिक्कत हो जाता है। रेगुलरिटी सबसे ज्यादा फैक्टर है और डेविएशन बहुत ज्यादा होता है यूट्यूब पर, इस वजह से जूम ऐप पर क्लास बहुत सही है। तो लेकिन फिर भी कभी-कभी जैसे कुछ क्लास अगर कैंसिल होता है जूम ऐप पर तो उसका वीडियो मैं यूट्यूब पर अपलोड कर दिया करूंगा, जिससे हम लोगों का नुकसान नहीं होगा और सिलेबस भी आगे बढ़ता रहेगा। तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ईमानदारी से जो भी कंटेंट दिया जाए उसको आप अच्छे से कवर करके नोट्स बनाते रहिए। तो बच्चों मैं आगे बढ़ता हूं। टेम्परेचर, टेम्परेचर की अगर हम बात करें तो अब रिएक्टेंट मॉलिक्यूल को जितना आप गर्म करोगे, जितना हीट करोगे, टेम्परेचर जितना बढ़ाओगे तो क्या होगा, काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगा। काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगा मतलब मॉलिक्यूलर वेलोसिटी बढ़ेगा। काइनेटिक मतलब इधर उधर मूव करेंगे तो मॉलिक्यूलर वेलोसिटी इंक्रीज होगा, और इस वजह से जब मॉलिक्यूल की वेलोसिटी बढ़ेगी तो नंबर ऑफ इफेक्टिव कोलिजन बढ़ेंगे, और इफेक्टिव कोलिजन बढ़ेंगे तो रेट ऑफ रिएक्शन इंक्रीज हो जाता है। फिर से समझना, जैसे मान लेते हैं एक कंटेनर में लेता हूं, ध्यान देना, एक कंटेनर है, इस कंटेनर में मान लेते हैं ए और बी दो रिएक्टेंट हैं और ये कन्वर्ट हो रहे हैं किसमें, प्रोडक्ट बनाना चाह रहे हैं। मान लेते हैं प्रोडक्ट ए बी बन रहा है। चलो तो अब इस कंटेनर को जब आप ही और जब त, अब याद ये ध्यान दीजिए, ए और बी तभी आपस में रिएक्ट करेंगे जब एक दूसरे के पास आएंगे, नजदीक आएंगे और इफेक्टिव कोलिजन करेंगे, तभी तो आपस में रिएक्ट करके प्रोडक्ट में बदलेंगे।
तो क्या होगा, ए और बी अगर पास आएँगे तो पास आने का कंडीशन क्या है, अगर हम टेम्परेचर बढ़ा दें तो टेम्परेचर बढ़ाएँगे तो ये क्या करेंगे, एनर्जी एब्जॉर्ब करेंगे, यानी इनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी। काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी तो ये मॉलिक्यूल चारों दिशाओं में ऐसे मूव करेंगे, इधर उधर मूव करेंगे, और मूव करेंगे इसका मतलब मॉलिक्यूलर वेलोसिटी बढ़ा, और मॉलिक्यूलर वेलोसिटी बढ़ेगा इसका मतलब एक दूसरे से टकराएँगे, और टकराएँगे तो मान लिया 50 बार टकराए और 50 बार में से अगर 20 बार इफेक्टिव अच्छे से टकरा गए तो रिएक्शन हो जाएगा। तो नंबर ऑफ इफेक्टिव कोलिजन बढ़ गया। इफेक्टिव कोलिजन मतलब टकरा, जितना अच्छे से टकराएँगे उतना तेजी से चिपक करके बॉन्ड बना देंगे, बॉन्ड बना करके प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएँगे। तो आप लिख सकते हो, लिखोगे एक स्टेटमेंट, बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है लिखना, rate of reaction, rate of reaction, rate of reaction increases, increases with, with increase temperature. अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो रेट ऑफ रिएक्शन इंक्रीज हो जाएगा। Because रीजन क्या है, because, because kinetic energy, kinetic energy increase, kinetic energy increases, और फिर क्या होगा, काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगा, फिर molecular velocity, molecular velocity, molecular velocity increase होगा, मॉलिक्यूलर वेलोसिटी इंक्रीज होगा। एंड हेंस, और इस वजह से, एंड हेंस जब मॉलिक्यूलर इधर उधर मूव करेगा तो वेलोसिटी बढ़ेगा, इसके वजह से क्या होगा, and hence number of effective, number of effective collision, number of effective collision increases, number of effective collision बढ़ेगा, और नंबर ऑफ इफेक्टिव कोलिजन जितना ज्यादा अच्छे से चिपकेगा प्रोडक्ट उतना अच्छे से बनाएगा। तो ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। टेम्परेचर बढ़ाएँगे तो रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ेगा क्योंकि काइनेटिक एनर्जी बढ़ता है, जिसकी वजह से मॉलिक्यूलर वेलोसिटी बढ़ेगा, इस वजह से number of effective collision increase होता है। ठीक है बच्चों, कोई प्रॉब्लम बताइए। चलो हम लोग आगे बढ़ते हैं, इसको नोट कर लीजिए बच्चों। अब हम लोग थर्ड फैक्टर कैटलिस्ट देखते हैं। कैटलिस्ट का भी जो है रेट ऑफ रिएक्शन पर प्रभाव पड़ता है। तो कैसे प्रभाव पड़ता है, ध्यान दीजिएगा, ध्यान से समझना। कैटलिस्ट इंपॉर्टेंट है। कैटलिस्ट जो है केमिस्ट्री में टू टाइप्स के होते हैं, एक पॉजिटिव कैटलिस्ट होता है और एक निगेटिव कैटलिस्ट होता है। मतलब ऐसा कैटलिस्ट जो मतलब रिएक्शन को प्रोसीड करा दे, अच्छे से प्रोडक्ट में कन्वर्ट करा दे, तो उसे हम बोलते हैं पॉजिटिव कैटलिस्ट। और ऐसा कैटलिस्ट जो रिएक्शन को बढ़ाए ना और स्लो कर दे, उसका रेट कम कर दे, मतलब रेट ऑफ रिएक्शन या स्पीड कम कर दे रिएक्शन का फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाने का, तो उसे हम बोलते हैं निगेटिव कैटलिस्ट बोलते हैं। तो पॉजिटिव कैटलिस्ट होता है और निगेटिव कैटलिस्ट। ध्यान से समझना, जैसे मान लेते हैं एक बैरियर है, एक ऐसे मैं बैरियर लगा देता हूँ और ये रिएक्टेंट ए प्लस बी है और ये प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा है, ए प्लस बी प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा है। तो जब तक ये इस बैरियर को क्रॉस नहीं करेगा, ये बैरियर मान लेते हैं इतने डिस्टेंस पर है, अब मान लेते हैं ए और बी, मतलब आप ऐसे ले लो, मान लेते हैं चार छह मतलब दो तीन बच्चे हैं, ये, ये रस्सी है, ये रस्सी है, अगर ये बच्चे इस रस्सी को कूदेंगे तभी इधर जाएँगे प्रोडक्ट साइड में। तो अगर इस रस्सी को हम ऊपर कर दें तो ये बच्चे उसको कूद पाएँगे? नहीं कूद पाएँगे। और अगर इस रस्सी को छोटा कर दें और नजदीक कर दें, कम कर दें हाइट पर, तो ये बच्चे यानी ए और बी जो बच्चे हैं वो कूद करके उधर जा सकते हैं। तो इस रस्सी को केमिस्ट्री में बोलता, बोला जाता है एक्टिवेशन एनर्जी। क्या बोला जाता है? Activation energy. अब ये एक्टिवेशन एनर्जी मतलब रस्सी की ऊंचाई अगर घटाओगे, मतलब एक्टिवेशन एनर्जी अगर कम करोगे, तो ए और बी प्रोडक्ट के साइड में जाने का चांस ज्यादा होगा। और अगर एक्टिवेशन एनर्जी बढ़ाते चले जाओ, रस्सी की लेंथ बढ़ाते चले जाओ, तो रिएक्टेंट प्रोडक्ट में आसानी से कन्वर्ट नहीं होंगे। तो पॉजिटिव कैटलिस्ट यही करता है, वो एक्टिवेशन एनर्जी को कम कर देता है। जैसे आप क्या करते हो, बच्चा कूदने जा रहा, रस्सी को नीचे कर दो, तो आप पॉजिटिव कैटलिस्ट हो गए, मतलब बच्चे को एक्टिवेट कर दिया कि हाँ तुम कूद जा रहे हो, मतलब भले ही आप मतलब उसको प्रोत्साहित कर रहे हो अंदर से कि रस्सी थोड़ा डाउन किया, वो बच्चा कूद गया, लेकिन आप अगर रस्सी को उठा दिए तो उसके पैर में फंस जाएगा, वो कूद ही नहीं पाएगा उधर उस साइड में। तो इसका मतलब आप निगेटिव कैटलिस्ट हो गए उसके रिस्पेक्ट में। तो पॉजिटिव कैटलिस्ट क्या करता है, एक्टिवेशन एनर्जी को कम दे, कर देता है, जिससे रिएक्टेंट प्रोडक्ट में बदल जाता है। बट निगेटिव कैटलिस्ट क्या करता है, एक्टिवेशन एनर्जी को बढ़ा देता है, इस वजह से रिएक्टेंट प्रोडक्ट में बदल नहीं पाते हैं। तो आप ऐसे लिखोगे, there is two types of catalyst. First is positive catalyst, positive catalyst है फर्स्ट, नोट करके आप लोग लिखते चलिए। पॉजिटिव कैटलिस्ट, पॉजिटिव कैटलिस्ट क्या करता है बच्चों, ये इंक्रीज करता है, increase rate of reaction, increase rate of reaction, ये रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ाता है, increase rate of reaction by, by decreasing, by decreasing, arrow लगा करके आईएनजी लिखा मतलब decreasing, by decreasing activation energy, by decreasing activation energy, मतलब एक्टिवेशन एनर्जी को घटा करके रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ा देता है। कौन? पॉजिटिव कैटलिस्ट, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है बच्चों, चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब निगेटिव कैटलिस्ट के बारे में हम लोग देख लेते हैं। निगेटिव कैटलिस्ट, कैटलिस्ट को डिटेल में हम लोग पढ़ेंगे इसी चैप्टर में आगे, ये तो मैं शॉर्टकट में आपको बता रहा हूं। निगेटिव कैटलिस्ट क्या होता है बच्चों, ये क्या करता है, डिक्रीज करता है, decrease rate of reaction, decrease rate of reaction Decrease rate of reaction by in R X पर पावर एन, मतलब रिएक्शन शॉर्टकट में लिखा गया, by, by increasing, increasing activation energy, मतलब एक्टिवेशन एनर्जी को बढ़ा करके negative catalyst rate of reaction को घटा देता है। ठीक है, इसका मतलब positive catalyst rate of reaction को बढ़ाता है, negative catalyst rate of reaction को घटाता है। रीजन पूछा जाएगा तो बता देना, एक्टिवेशन एनर्जी घटा करके या एक्टिवेशन एनर्जी को बढ़ा करके। कोई दिक्कत? चलिए लास्ट पॉइंट है फैक्टर अफेक्टिंग का, लास्ट हेडिंग है प्रेशर एंड कंसंट्रेशन। तो फोर्थ इज, फोर्थ है बच्चों प्रेशर, प्रेशर या इसी को बोलेंगे कंसंट्रेशन, प्रेशर या कंसंट्रेशन, दोनों के बारे में मैं डिस्कस कर लेता हूँ, ध्यान से समझना। अगर हमारा रिएक्शन गैसियस में दिया है तो इसका मतलब प्रेशर डिपेंड करेगा रेट ऑफ रिएक्शन में, अदरवाइज हमेशा कंसंट्रेशन रेट ऑफ रिएक्शन को प्रभावित करेगा। अगर रिएक्शन प्रेशर में दिया है तब, अगर रिएक्शन हमारा गैसियस में दिया है तो प्रेशर उस पर प्रभाव डालेगा, बट अगर रिएक्शन हमारा एक्वा सॉल्यूशन में या कंसंट्रेशन टर्म में दिया तो कंसंट्रेशन अफेक्ट करेगा। तो आप यही लिखोगे, if reaction is gaseous, if reaction is gaseous, reaction कैसा हो, गैसियस हो, then, then rate, then rate of reaction, then rate of reaction, rate of reaction depend on, rate of reaction depend on pressure. किस पर डिपेंड करेगा? प्रेशर पर डिपेंड करेगा, depend on pressure, otherwise concentration, otherwise concentration. मतलब जब दिया हो रिएक्शन गैसियस में तभी आप प्रेशर की बात करेंगे, अदरवाइज हमेशा कंसंट्रेशन अफेक्ट करता है किसको, रेट ऑफ रिएक्शन को। इसका मतलब क्वेश्चन आया है कंपटीशन में, क्या कंपटीशन में क्वेश्चन आया है, rate of reaction, rate of reaction does not, does not depend on, does not depend on, first दे दिया है कंसंट्रेशन, सेकंड दे दिया है बच्चों प्रेशर, प्रेशर, थर्ड ऑप्शन दे दिया है टेम्परेचर, और फोर्थ ऑप्शन दे दिया है कैटलिस्ट।
कैटलिस्ट। तो चार ऑप्शन दे दिया है, मतलब रेट ऑफ रिएक्शन किस पर डिपेंड करता है, क्वेश्चन दिया है, ध्यान देना, रेट ऑफ रिएक्शन किस पर डिपेंड करता नहीं है। तो मैंने बताया अगर रिएक्शन गैसियस में हो तभी प्रेशर पर डिपेंड करेगा। तो ये तो कहा नहीं रहा कि रिएक्शन गैसियस में हो, most of the reaction gaseous में नहीं होते, वो हमेशा कंसंट्रेशन एक्वस वगैरह में यूज किए जाते हैं। तो अगर यहाँ कहा था रिएक्शन गैसियस में तब तो आप प्रेशर डिपेंड करता, अदरवाइज प्रेशर यहाँ डिपेंड नहीं करेगा। यानी कौन सा ऑप्शन सही है, प्रेशर डिपेंड नहीं करता। तो ये आपको पता होना चाहिए। अब, अब देखो जो ऊपर हम लोग लिखे हैं, अगर हम लोग देखें P B equal to N R T, P B equal to N R T, तो इसको अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, हम बी को उधर ले जाएं तो P equal to N by B R T, और number of mole divide by volume होता है कंसंट्रेशन, तो P equal to C R T. इसका मतलब P डायरेक्टली प्रोपोर्शनल C, यानी प्रेशर और कंसंट्रेशन एक दूसरे पर डिपेंड करते हैं। अगर देखा जो हम लोग यहाँ स्टेटमेंट लिखे हैं, मतलब रेट ऑफ रिएक्शन प्रेशर पर भी डिपेंड करेगा और कंसंट्रेशन पर भी डिपेंड करता है, लेकिन प्रेशर पर तभी डिपेंड करेगा जब रिएक्शन हमारा गैसियस में दिया हो, अदरवाइज हमें हमेशा किस पर करेगा, कंसंट्रेशन पर। तो ये rate of reaction depend on, अगर यहाँ गैसियस की मेंशन नहीं किया जा रहा है इसका मतलब प्रेशर पर नहीं डिपेंड करेगा, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। तो बच्चों आज का क्लास इसी पर मैं बंद करता हूं, आप लोग नोट्स बना लीजिएगा। कल बहुत ही इंपॉर्टेंट मैं स्टार्ट करूंगा, तो उसमें थोड़ा सा मतलब बोर्ड पर बताना पड़ेगा, इससे थोड़ा सा मतलब जैसे कॉपी पर लिख करके समझ में थोड़ा सा दिक्कत होता है, और बोर्ड पर जब बॉडी लैंग्वेज दिखता है तो ज्यादा समझ में आता है। तो कल फिर हम लोग कंटिन्यू करेंगे। आप लोग अपने अपने टाइम पर मॉर्निंग वाला बैच साढ़े सात से साढ़े आठ और इवनिंग वाला बैच पाँच से छः चलेगा। मॉर्निंग वाले बच्चे इस वीडियो को देख लेंगे, देख लेंगे पूरा और नोट्स बना लेंगे यहाँ तक। कल मैं इसके आगे बढ़ूंगा, ब-, नोट करके मैं लिखवाऊंगा, कल बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट रहेगा। और इवनिंग वाले बच्चे उनको दो वीडियो यानी chemical kinetics lecture number two और chemical kinetics lecture number three, दो वीडियो देखना पड़ेगा। तो बच्चों कल हम लोग फिर मिलेंगे। Okay, thank you.